Hello guys, welcome back to HomieoClasses. आज हम देखेंगे हमारे जो Previous Year Question Paper है फॉर क्लास टेंथ, ठीक है। सो उनको हम आज सॉल्व करेंगे वन बाय वन। हर एक क्वेश्चन का मैं आपको Solution यहाँ पे बताऊंगा। जिस जो भी क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उसको आप कमेंट बॉक्स में पिन अप कर सकते हो, उसके लिए मैं अलग से आपको Solution प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। सो इसकी जो भी पीडीएफ और जो भी सॉल्यूशंस हैं वो सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होंगे, वहां से आप जाके इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो अगर आप चैनल में नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन जरूर दबाना। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, in an AP if A is 50, D is minus four and S N is equals to zero. इसका मतलब क्या हुआ, एक कोई हमारी ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, ठीक है, जिसका ए इक्वल टू 50, क्या मतलब है इसका कि ए हमारा जो है वो क्या है 50 है, मतलब फर्स्ट टर्म हमारा 50 है, और डी इक्वल टू क्या है माइनस फोर, ठीक है, और एस एन क्या है जीरो, डी क्या है डिफरेंस और एस एन क्या है टोटल सम ऑफ सीरीज, ठीक है ना। और हमें क्या फाइंड करना, find the value of N, ठीक है, हमें फाइंड करना find the value of N. तो हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे, मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। हमारा गिवन क्या क्या है, A equals to 50 given है, comma D equals to minus four given है हमारा, ठीक है, and S N equals to zero given है, ठीक है। सो बेसिकली हमारा जो फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला इज इक्वल्स टू क्या होता है, हमारा फॉर्मूला होता है S N equals to N by two into two A, N by two, two A plus N minus one into D, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये हमारा टोटल फॉर्मूला है जिसको आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है ये, ये हमारा बेसिकली फॉर्मूला होता है किसका, एस एन के लिए, ठीक है। क्या है, N by two into two plus A into two A plus N minus one into D, ठीक है। सो हमें क्या निकालना है, एन की वैल्यू निकालना, तो हम क्या कर देंगे यहाँ से, by putting the value, okay. यहाँ पे हमने क्या किया, पुट किया वैल्यू को, जो कि क्या है हमारी एस एन की वैल्यू जीरो रख दी हमने, इक्वल्स टू और एन बाई टू हमें निकालना है तो N by two as it is रख दिया हमने, ठीक है ना। और टू ए मतलब टू इंटू ए की वैल्यू कितनी है हमारी फिफ्टी, ठीक है ना, two A plus टू ए प्लस, फिर हमने क्या रखा, एन तो हमें ऑलरेडी निकालना है, n minus one into d कितना हमारा माइनस फोर, ठीक है ना, डी हमारा माइनस फोर, ये हमने वैल्यू रखा और जब इसको कैलकुलेट किया तो ये हमारा क्या निकल के आया, zero equals to n by two, n by two bracket hundred plus, यह माइनस का हमने मल्टीप्लाई अंदर कर दिया तो ये ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, माइनस का फोर एन और प्लस का फोर, ठीक है ना। ये हमने जब अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास ये निकल के आ गया। अब हमने क्या किया, इसको एन बाई टू है जो टू को right side sorry left side भेजे तो वो क्या हो गया, ऑलरेडी जीरो हो गया, तो जीरो इक्वल्स टू एन आ गया, ठीक है, जीरो इक्वल्स टू एन आ गया, ब्रैकेट हंड्रेड में अब इसको बाहर निकाल लिया तो क्या बन जाएगा, हंड्रेड प्लस फोर क्या बन जाएगा, वन जीरो फोर और माइनस फोर एन, ठीक है ना। ये हमारा क्या बन गया, जब इसको सॉल्व किया तो ये आ गया हमारा। अब यहाँ से हमने क्या शुरू किया, एन की वैल्यू निकालना with the help of comparison, ठीक है। यहाँ से हमने क्या किया, एन इक्वल्स टू एक जीरो निकल गया आ गया, और दूसरी एन इक्वल्स टू हमने इसको जब रखा zero equals to zero equals to one zero four minus four n, ठीक है ना, ये आ गया। तो हमने फिर क्या किया, वन माइनस फोर एन को उधर भेज दिया तो ये क्या आ जाएगा, n equals to one zero four by four, ठीक है। क्या आ जाएगा ये हमारा निकल के, एन, एन की वैल्यू देखो हमने क्या किया, जो माइनस फोर एन है हमने उसको right side sorry left side भेज दिया तो उसका माइनस का साइन जो प्लस में हो गया, फिर वो मल्टीप्लाई में था वो डिवाइड में आ गया, ठीक है ना। तो अब हमने यहाँ पे क्या किया, one zero four by four, यहाँ से एन की वैल्यू हमारी कितनी निकल के आ गई, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो ये था हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का Solution, ओके, जो हमने यहाँ पे सॉल्व किया। अब मैं आपको दिखाता हूँ सेकंड क्वेश्चन का Solution, वो है हमारा, देखता हूँ उससे, हाँ, अब यहाँ पे आपको विजिबल है, ठीक है। जैसे हमने ये शेयर किया, second question, find the sum of first twelve two digit multiple of seven, ठीक है। क्या मतलब हुआ इसका, फाइंड द सम मतलब सम ऑफ सीरीज फाइंड करना किसका, फर्स्ट ट्वेल्व मतलब पहले जो मतलब एन की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व, क्योंकि वो कह रहा फर्स्ट ट्वेल्व टू डिजिट मतलब सिर्फ two digit multiple of seven, मतलब जितने भी सेवन के मल्टीपल्स हैं उनमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होने चाहिए, बारह होने चाहिए, और होने कौन से चाहिए, वो टू, टू डिजिट के होने चाहिए, ठीक है। उसमें क्या करना है, यूजिंग एन एपी, ठीक है, यूजिंग एन एपी हमें बतानी है इसमें, ठीक है। सो हम क्या करेंगे उसमें, हम यहाँ से निकालेंगे अपना व्हाइट बोर्ड, ठीक है। अब ऑलरेडी जैसे पहला मैंने आपको बता ही रखा था, ठीक है, वो हमने यहाँ से देख लिया। अब हम क्या करते हैं, जो सेकंड क्वेश्चन है उसको देखेंगे। यहाँ पे गिवन क्या क्या हमारे पास वो देख लेते हैं। हमारे पास गिवन है first twelve digit, मतलब एन की वैल्यू क्या गिवन है हमारे पास, ये यहाँ से सेकंड क्वेश्चन मैं आपको दिखा दूँ, एन की वैल्यू क्या गिवन है ट्वेल्व, ठीक है ना, और डी क्या गिवन है हमारा सेवन, बिकॉज क्या कह रहा है वो डिफरेंस क्या मल्टीपल ऑफ सेवन होने चाहिए, डिफरेंस मतलब ये होना चाहिए, ठीक है, और कह रहा है टू डिजिट होने चाहिए, तो ए की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, पहली टेबल में फोर्टीन आ जाएगी। क्यों? क्योंकि कह रहा है सिर्फ टू डिजिट होने चाहिए और टोटल नंबर ऑफ ट्वेल्व होना चाहिए, और हमें फाइंड क्या करना है एस एन, जैसे कि ये फॉर्मूला ऑलरेडी मैंने आपको पहले बता दिया हुआ था, ये गिवन है एस एन इक्वल्स टू ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, जस्ट एस एन की वैल्यू रखेंगे यहाँ पे, ठीक है, एस एन इक्वल्स टू यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे बना देता हूँ मैं, एस एन इक्वल्स टू क्या था हमारा एन बाई टू, एन क्या हमारा twelve, twelve by two into फिर क्या है टू ए, टू ए क्या हमारा टू इंटू कौन सा टर्म है फोर्टीन है ना, पहला टर्म हमारा फोर्टीन कर दिया हमने टू इंटू फोर्टीन, फिर plus bracket N minus N क्या सेवन माइनस वन और डी की वैल्यू क्या है हमारी सेवन, सॉरी यहाँ पे एन की वैल्यू है ट्वेल्व, ठीक है, ये आ गया हमारा। अब हमने क्या करना है, इसको सॉल्व करना है, तो एस एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, S N equals to twelve by two, पहले क्या कितना आ गया सिक्स आ गया, ठीक है, फिर ब्रैकेट लगाया हमने, कितना आ गया fourteen into two twenty eight आ गया, ठीक है ना, ट्वेंटी एट आ गया। फिर हमने क्या किया प्लस लगाया और यहाँ पे जब उसको ट्वेल्व से माइनस किया बचा इलेवन, इलेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया सेवेंटी सेवन आ गया ना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको सिर्फ सिंपली कुछ नहीं करना, ट्वेंटी एट को प्लस सेवेंटी सेवन कर देना है और इसके बाद इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करा देना, ठीक है। जब सिक्स से मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये एस एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, S N equals to six thirty, ठीक है ना, एस एन की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्स थर्टी आ गई आपकी, और यही हमारा आंसर है, ठीक है। सो हमने यहाँ पे क्या देखा अभी, ये जो हमारा क्वेश्चन था गिवन था, ये पहला पार्ट था इसका in N A sorry find the sum of first twelve वाला, उसका आंसर क्या आ गया सिक्स थर्टी। अब इसके कंफर्मेशन कैसे दूं, ये रही हमारी आंसर शीट है जो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। पहले का आया एन ट्वेंटी सिक्स, दूसरे का आया six thirty, S N twelve, S मतलब ट्वेल्व जो टोटल नंबर ऑफ टर्म थे, ठीक है। सो अब हम चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ। अब हम स्टार्ट करते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है, a solid metallic sphere of radius three centimetre, मतलब एक कोई मेटेलिक स्फीयर गिवन है जिसकी रेडियस क्या हमारी थ्री सेंटीमीटर है, और क्या किया गया उसको मेल्ट कर दिया गया, ठीक है, and recast into the shape of solid cylinder, मतलब उसको मेल्ट करके दोबारा से उसको शेप दी गई, वो कौन सी दी गई सॉलिड सिलेंडर की, ठीक है, जिसकी रेडियस क्या है टू सेंटीमीटर है। और हमें क्या करना, find the height of the cylinder find करना, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो आपको रेडियस दो गिवन है ये सिर्फ एक कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए, और बस हमें इससे इतना पता चल रहा है अगर रेडियस गिवन है तो क्या होगा, हमें दोनों का वॉल्यूम इक्वल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो मेटेलिक स्फीयर था पहले उसको हमने उसको ही मेल्ट करके नए सिलेंडर शेप में किया था, ठीक है। तो दोनों का जब हम वॉल्यूम इक्वल करेंगे सो फॉर्मूला क्या बनेगा, volume of sphere equals to volume of cylinder, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर की वैल्यू क्या होती है, four by three into pi into twenty seven, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर की क्या होती है, pi into four into H. यहाँ पे पाई की वैल्यू रखोगे ट्वेंटी टू बाई सेवन और इसको सॉल्व करोगे तो हाइट क्या आ जाएगी तुम्हारी नाइन सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्या होगा, find the nature of the roots of the quadratic equation, ठीक है। यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई है जहाँ पे हमें क्या बताना, nature of the roots. Nature of the roots कैसे बताते हैं हम, जैसे डी हमारा क्या है, अगर ग्रेटर देन जीरो है या डी हमारा लेस देन जीरो है या डी हमारा इक्वल टू जीरो, ठीक है। अगर डी ग्रेटर देन जीरो है या फिर डी लेस देन जीरो है तो क्या आ जाएँगे, अगर डी इक्वल टू जीरो है तो इक्वल रूट्स आ जाएँगे, और ऐसे ही करके हमारे नो रियल रूट्स आ जाएँगे। अगर डी हमारा लेस देन है, अगर डी ग्रेटर देन है तो वो रियल रूट्स आ जाएँगे, ठीक है। सो यहाँ से हमने डी की वैल्यू निकाली। डी का फॉर्मूला क्या होता है, B square minus four A C. यहाँ पे ए बी क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू वन हो जाएगी, क्यों, क्योंकि ए का कोफिशिएंट क्या होता है, नॉर्मल क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारी क्या होती है, A x square plus B x plus C equals to zero, ठीक है। तो ए की वैल्यू वन हो गई, बी की वैल्यू माइनस फाइव और सी की वैल्यू नाइन। यहाँ पे जैसे ही तुम फॉर्मूला में रखोगे क्या आएगा, twenty five minus thirty six की वैल्यू माइनस इलेवन क्या है, जो कि लेस देन जीरो है, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल के आया कि इक्वेशन जो है वो उसके पास हमारे नो रियल रूट्स है, ठीक है ना। और अब आता है सेकंड इसका बी पार्ट क्या, write a quadratic equation with roots minus three and five, ठीक है। मतलब क्या है, अभी हमने ऊपर से इक्वेशन दी थी उसके रूट्स फाइंड किए, फिर नेचर बताया, यहाँ पे रूट्स गिवन है, हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी है, ठीक है। अब लेकिन हमें ये तो नहीं पता ना कि ये ए की वैल्यू या बी की वैल्यू, अगर डायरेक्ट ए बी की वैल्यू दी होती तो हम इक्वेशन में रख देते, आंसर आ जाता। लेकिन अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो फंडे हैं, या तो अगर आपको शॉर्टिक अपनानी है तो क्या करोगे, एक्स प्लस ए और एक्स माइनस बी का फॉर्मूला लगाओगे तब वैल्यू रखोगे, या फिर दूसरा फॉर्मूला क्या है, हमने एक पढ़ा था minus B plus minus B square minus four A C upon two A वाला, ठीक है। वहाँ से क्या करोगे, एक का फॉर्मूला निकालोगे प्लस का, एक का निकालोगे माइनस का, ठीक है। और यहाँ पे एक की वैल्यू में रखोगे ए और बी की वैल्यू, सपोज कर लो ये ए की वैल्यू है, ये बी की वैल्यू है, वहाँ पे रख के निकालोगे एक्स की एक्स वन और एक्स टू दो रूट निकल आएँगे, और फिर उससे क्या बन जाएगी हमारी ये इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है ना। क्यों, क्योंकि जब जो एक्स वन है वो हमारी ये हो गया, एक्स वन जो हम फाइंड करेंगे वो ये हो जाएगा, और एक्स टू क्या होगा ये, तो इसके इक्वल जो हमारा इक्वेशन है minus B plus minus B square minus four A C upon two A, एक बार माइनस वाला इसके साथ रख दो, प्लस वाला इसके साथ इक्वल करके रख दोगे, क्या आ जाएगा हमारी एक नॉर्मल सी इक्वेशन बन के आ जाएगी। ये रही जो इक्वेशन, ठीक है। आप आंसर की टेंशन ना करना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूँगा, ठीक है।
अब चलते हैं question number four, find the mode of the following frequency distribution, ठीक है। मत, मतलब क्या फाइंड करना है इसका, मोड फाइंड करना है। जैसे इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, मीन, मीडियन, मोड, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, मोड। एक क्लास दी गई है जिसकी क्या है zero to twenty, twenty to forty, ये सारी रेंज इनकी दी गई है और ये हमारी फ्रीक्वेंसी गिवन है, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, सिर्फ इसका मोड फाइंड करना है, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे, इसका जो मोड का फॉर्मूला होता है वो मोड की क्लास हमने ले ली एक फोर्टी टू सिक्सटी। क्यों ले ली ये मोड की क्लास फोर्टी टू सिक्सटी, क्योंकि हमें क्या करना है, find the mode of the following frequency distribution, ठीक है। हमने यहाँ से निकाला इसका मिडिल टर्म, मिडिल टर्म से ही निकालते हैं मोड, जो इसका मिड टर्म होगा तो मिड टर्म क्या आ जाएगा इसका ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व कैसे आ जाएगा, देखो one two three four five है, फाइव है ना मिडिल टर्म, तो टोटल टर्म्स फाइव है, तो फाइव बाई टू कर देंगे अगर तो पॉइंट में आंसर आएगा। लेकिन हम यहाँ से ऐसे ही देख सकते हैं कि मिडिल टर्म क्या होगा ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व के बाद भी दो है और ट्वेल्व के पहले भी दो टर्म है, ठीक है। तो यहाँ से हमने इसका मिडिल टर्म निकाला जिसकी रेंज क्या है फोर्टी से सिक्सटी रखी हमने, मोड का फॉर्मूला लगाया forty plus twenty into twelve minus seven क्या है, ये इसकी जो ये फ्रीक्वेंसी यहाँ पे गिवन है ये ट्वेल्व, और इसकी एक पहले की फ्रीक्वेंसी से माइनस कर दिया हमने, twelve minus seven upon twenty four minus seven minus five, ठीक है। मैं आपको अगर नहीं समझ में आ रहा आपको मैं इसका एक फॉर्मूला दिखा देता हूँ अभी, मोड का फॉर्मूला, मोड का फॉर्मूला ये आपके सामने गिवन है, क्या है ये, L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H, ठीक है। एफ वन एफ जीरो कौन सी है, ये जो नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज गिवन होती है हमारी नीचे, ठीक है। इनमें क्या कर देते हैं हम, इसको F zero F one F two ये सारी मान लेते हैं, और जो भी हमारा जब ग्रुप डाटा है तो हमने यहाँ पे इसका फॉर्मूला लगा के आंसर इसका निकाल लेंगे, ठीक है। जैसे ये है मोड ऑफ एक, एक, एक क्वेश्चन सेम जैसे यहाँ पे गिवन गिवन है वन से थ्री, थ्री से फाइव, ये सारा कुछ, ठीक है। यहाँ पे भी सेम फॉर्मूला लगाया, mode equals to L plus F one minus F zero, मतलब हमने अगर इसको एफ वन दिया, जैसे देखो यहाँ पे F one equals to eight है, मतलब F zero equals to seven है ना, तो यहाँ पे क्या करेगा एट माइनस सेवन रखेगा ऊपर, फिर नीचे F one minus F zero minus F two करके यहाँ से मोड निकालेगा, ठीक है। सो अब हम चलते हैं अपने हमारी Question Paper की तरफ, ठीक है, जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर रहे थे यहाँ पे। सो अगर जैसे ही आप यहाँ पे फॉर्मूला रखोगे और आंसर रखोगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। वैल्यू रखते ही आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ये क्या कह रहा है, solve the quadratic equation for x, मतलब यहाँ से हमें x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो इसके कई सारे मेथड होते हैं, जैसे परफेक्ट स्क्वायर या फिर सब्सटीट्यूशन मेथड, ठीक है। तो किसी भी आप किसी भी मेथड से आप यहाँ पे इसको करके सॉल्व कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे इसने क्या दिया हुआ है, d equal to minus thirty three, यहाँ से इसने क्या क्या किया, डी की वैल्यू निकाल ली। डी की वैल्यू कैसे, b square minus four A C, A हमारा यहाँ पे टू है, बी माइनस फाइव और सी क्या है माइनस वन। तो यहाँ से इसने क्या निकाला, डी की वैल्यू, और जब डी की वैल्यू निकाल ली तो यहाँ पे x equals to minus b plus minus root d upon two a कर दिया, और यहाँ से क्या आ गया, x की वैल्यू आ गई, ठीक है। X की वैल्यू दो पा, दो पार्ट्स में आ गई यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि प्लस और माइनस होता है, एक प्लस की वैल्यू एक माइनस की वैल्यू। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। In figure one if tangent P A and P B, मतलब एक ये पी ए और ये पी बी टेंजेंट है, ठीक है, drawn from the point P to a circle, एक ये सर्किल है और पी पॉइंट से हमारी क्या हो गई, दो टेंजेंट ड्रॉ कर दी गई, वे centre are inclined to each other at angle of 70 degree. मतलब क्या हुआ कि ये जो टेंजेंट है वो इंक्लाइंड है एक पी पॉइंट से कौन से एंगल में, 70 डिग्री पे। तो हमें क्या फाइंड करना है, measure of angle P O A, ठीक है। यहाँ पे क्या फाइंड करना है, measure of angle P O A, मतलब ये वाला एंगल हमें यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, इसका ये जो फॉर्मूला गिवन है हमारा, angle O A P equals to O B P, देखो एंगल ओ ए पी ये वाला है जो ओ ए पी, ये हमारा क्या है 90 डिग्री। 90 डिग्री क्यों है, क्योंकि ये जो टेंजेंट है ये सर्किल के रेडियस पे क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर का एंगल कितना होता है 90 डिग्री। सेम यही है ओ बी पी क्या है, ये भी 90 डिग्री है हमारा दोनों, तो दोनों की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे 90 डिग्री आ गई। अब हमने क्या किया, using angle sum property of the quadrilateral, जो एंगल सम प्रॉपर्टी है क्वाड्रिलेटरल की, उसमें क्या angle A O B one ten, one ten कैसे आ जाएगा, एंगल ए ओ और बी, मतलब ये पूरा एंगल निकालना, ठीक है, ये पूरा एंगल निकालना, ये तो हमें नहीं पता सपोज, तो ये पूरा एंगल क्या होगा 110 क्यों होगा, क्योंकि ये ऑलरेडी 70 है और क्वाड्रिलेटरल की टोटल सम ऑफ एंगल्स कितना होता है 180, तो 180 में 70 घटा दो तो ये पूरा कितना आ जाएगा 110 आ जाएगा। और हमें फाइंड कितना करना है, ये वाला फाइंड करना हमें, तो हमने यहाँ पे बस दोनों एंगल को रखा, ट्राइंगल ए पी ओ क्या होगा हमारी, ये similarly triangle B P O, और एंगल जो पी पी ओ ए है वो क्या आ जाएगा हमारा 55 डिग्री, ठीक है। क्यों 55 डिग्री क्यों, क्योंकि ये इक्वली पार्टी मतलब इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा दो में, ठीक है। क्यों, क्योंकि ये ट्राइंगल की प्रॉपर्टी हो गई, ये जो ट्राइंगल ए पी ओ है, ये ये ट्राइंगल ए पी ओ ये सिमिलरली किसके इक्वल है, बी ओ पी के, क्योंकि ये भी इसका 90 डिग्री है, ये भी इसका 90 डिग्री है, तो इसीलिए ये एंगल दोनों क्या आ जाएंगे इक्वल पार्ट्स में 55 55, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई 55 डिग्री, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। यहाँ पे क्या गिवन है हमारा, The frequency distribution given below shows the weight of 40 student. मतलब ये जो फ्रीक्वेंसी है ये टोटल वेट कितने, कितने स्टूडेंट्स की है, 40 की। Find the median weight of the student. यहाँ पे क्या हमें फाइंड करना है, मीडियन वेट फाइंड करना है, ठीक है। सो यहाँ पे जो टोटल फ्रीक्वेंसी कौन कौन सी है, फोर्टीन टू फोर्टी से फोर्टी फाइव की नाइन, और फोर्टी फाइव से फिफ्टी की फाइव है, और फिफ्टी से फिफ्टी फाइव की एट है, और फिर फिफ्टी फाइव से सिक्सटी की तुम्हारी कितनी है, नाइन है, और ऐसे करके सारी दी हुई है, ठीक है। सो अब हम क्या निकालेंगे, मीडियन। इसका मीडियन कैसे निकालना है, जो मीडियन का हमारा फॉर्मूला होता है वो पहले हम क्या रखेंगे, मीडियन ऑफ क्लास निकालेंगे। तो मीडियन क्लास क्या होगी हमारी, यहाँ पे क्या फाइंड करेंगे, पहले तो हम यहाँ पे फाइंड करेंगे अपनी मीडियन क्लास। मीडियन क्लास कैसे फाइंड करते हैं, पहले देखेंगे टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने, one two three four five six है, तो मतलब इवन है, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे एन बाई टू बस कर देंगे, ठीक है। एन बाई टू जैसे करेंगे क्या आ जाएगा, नंबर थ्री, तो मतलब क्या बन जाएगी ये मीडियन क्लास हमारी, क्या बन जाएगी, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव वाली मीडियन क्लास बन जाएगी ना। अब हमें क्या फाइंड करना है, मीडियन फाइंड करना, तो इसके लिए हम क्या पहले फाइंड करेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करेंगे। वो कैसे करते हैं, नाइन का पहले नाइन लिखा, फिर हमने क्या किया, नाइन में फाइव ऐड किया फोर्टीन, फोर्टीन में फिर हमने क्या ऐड किया एट, आ गया ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में नाइन ऐड किया थर्टी वन, थर्टी वन में सिक्स ऐड किया तो आ गया हमारा थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में थ्री ऐड किया, क्या आ गया हमारा फोर्टी, ठीक है। ये जो फोर्टी आया आया हमारा, ये क्या बन जाएगा, यहाँ पे एन इसको कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। एन क्यों कंसीडर करेंगे, क्योंकि जो हमारा मीडियन का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, L plus N by two minus C F upon F into H, ठीक है ना, ये फॉर्मूला होता है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास सारी वैल्यू आ गई, मीडियन क्लास ये आ गई, और एल भी हमारा क्या आ गया फिफ्टी, फिफ्टी क्यों, मीडियन क्लास की लोवेस्ट वैल्यू यहाँ पे रख दी, और एन बाई टू रखा हमने, ठीक है, एन सॉरी ये हाइट रख दी हमने एच, और जो एन बाई टू है हमारा एन क्या है, ये फोर्टी है ना, तो एन बाई टू मतलब फोर्टी को टू से डिवाइड किया कितना आ गया ट्वेंटी, और ट्वेंटी माइनस फोर्टीन, फोर्टीन क्यों कर दिया, ये जो हमारी मीडियन क्लास है उसकी जस्ट एक पहले की फ्रीक्वेंसी लेते हैं फोर्टीन, वो हमने कर दिया यहाँ पे, ठीक है। तो जो आंसर आ गया वो क्या आ गया fifty three point seven five, ठीक है ना। तो ये था हमारा इसका आंसर सेवन का। अब चलते हैं हम एट्थ क्वेश्चन की तरफ। वो क्या है, draw a circle of radius four centimetre, ठीक है। Construct a pair of tangent to the circle from a point six centimetre away from its centre. इसका मतलब है एक सर्किल जो हमें बनाना वो इसकी रेडियस होनी चाहिए फोर सेंटीमीटर, और जो टेंजेंट बनाना है, दो टेंजेंट हमें यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है, जिसकी जो डिस्टेंस होगी सेंटर से वो क्या होगी, सिक्स सेंटीमीटर होगी, ठीक है। सो यहाँ पे कैसे करेंगे, Constructing a circle of radius 4 centimetre and marking a point at a distance of 6 centimetre from the centre, ठीक है। क्या मतलब है इसका, पहले एक हम अपने कंपास से फोर रेडियस की वो लेंगे, आर्क लेंगे, उससे मदद से हम सर्किल बना लेंगे, ठीक है। फिर स्केल से मेजर करके सेंटीमीटर सेंटर से और सिक्स सेंटीमीटर डिस्टेंस पे पॉइंट मार्क कर देंगे। फिर जो जैसे ही सर्किल बनाएँगे वैसे ही परपेंडिकुलर बनाते हुए हम वहाँ पे दो टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे सिंपली, ठीक है, कुछ नहीं करना उसमें। और फिर आ जाते हैं हम इसके पार्ट बी में, draw line segment P Q seven point five, divide it into ratio three ratio one, ठीक है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हमें करना है ड्रॉ एक लाइन सेगमेंट बनानी है सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की, और क्या करना है, मेकिंग एन एक्यूट एंगल, ठीक है। एक हमें एक्यूट एंगल बनाना है, ठीक है। वो एंगल कैसा हो, जो हमें क्या करता हो, पी और क्यू को डिवाइड करता हो थ्री रेशियो वन में, मतलब एक पार्ट इसका थ्री में आ जाए और एक पार्ट इसका वन में आ जाए, ठीक है। सिर्फ एक्यूट एंगल जैसे ही बनाओगे वैसे ही आपकी ये लाइन क्या होगी, डिवाइड हो जाएगी रेशियो में थ्री रेशियो वन में, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। In the figure to the angle of elevation of the top of a tower A B of height H, मतलब ए बी से हाइट कितनी है, एच है हमारी, ठीक है, from two points P and Q at a distance of X M and Y M from the base, ठीक है। मतलब क्या है, एक्स और सॉरी मतलब है ए और पी की, ए पी की वैल्यू क्या है एक्स और ए की वैल्यू क्या है वाई, ठीक है। Of the tower respectively and in the same straight line with it are 60 degree and 30 degree, मतलब इन द, ये दोनों एंगल क्या गिवन हमें 30 डिग्री और 60 डिग्री। तो क्या हमें प्रूव करना, prove that H, H square equals to X Y. तो ये बड़ा सिंपल है, देखो कैसे करेंगे इसको। यहाँ पे हमने क्या किया, टेन सिक्सटी डिग्री लिया, क्यों, क्यों लिया टेन, सो ये सब कुछ हमारा गिवन। अब इसको हम प्रूव करेंगे H square equals to X Y, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, tan equal tan sixty degree लिया, टेन सिक्सटी डिग्री क्यों लिया, यहाँ पे हम देख रहे हैं बेस और हाइट, मतलब क्या है B B P upon H H B formula आपको क्लास में ऑलरेडी बता चुके होंगे, ठीक है। अगर नहीं बताया तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूँगा, ठीक है। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या कंसीडर किया इसको टेन सिक्सटी डिग्री और टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। यहाँ पे टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या रख दी हमने, रूट थ्री और एच अपॉन एक्स रख दी, हाइट अपॉन बेस करके रख दी, ठीक है। इसकी एच की वैल्यू हमने यहाँ से क्या निकाल ली, एक्स रूट थ्री। सेम यहाँ पे हमने क्या किया, टेन थर्टी की वन अपॉन रूट थ्री होती है, equals to H upon Y कर दे यहाँ पे, और एच की वैल्यू यहाँ से क्या निकाल ली, Y upon root three. H H दोनों इक्वल है, तो हमने यहाँ पे क्या किया, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये क्या बन गया, एच स्क्वायर बन गया, और ये क्या बन गया, X root three into Y root three. तो मतलब क्या हुआ, root three root three cancel हो गया और एक्स इंटू वाई आ गया। हमें प्रूफ क्या करना था, यही तो करना था, H square equals to X Y.
प्रूव हो गया, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में। ये क्या है, the following table shows the age of patient admit in the hospital during particular week, find the mean. अभी ऊपर क्या फाइंड किया था, मोड, फिर मीडियन, अब आ गया मीन फाइंड करना, ठीक है। ये एक ग्रुप डाटा है जो एज और नंबर ऑफ पेशेंट क्या हो गई, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी हो गई। तो अब मीन का फॉर्मूला हमारा जो जैसे कि आप वो ऑलरेडी क्लास में बता चुके होंगे, ठीक है, हम यही करना है। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज ले लिए, यहाँ पे मीन इक्वल्स टू अब फिर forty minus three sixty upon eighty, ठीक है। जस्ट सिर्फ ये मीन का फॉर्मूला रखोगे, वैल्यू आपके सामने गिवन है। यहाँ पे जो ये वैल्यू आ गई है ना, माइनस थर्टी थ्री सिक्सटी आई है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे प्लस की बजाय माइनस ले रखा है, ठीक है। और ये टोटल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी का सम कितना है, एट्टी, यहाँ पे आ गया एट्टी, और ये रख दिया हमने, तो आंसर हमारा कितना आ गया, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। अब चलते हैं हम क्वेश्चन इलेवन की तरफ। इलेवन में क्या करना है हमें, A spherical glass vessel has a cylindrical neck 8 centimeter long and 1 centimeter in radius, ठीक है। तो the radius of the spherical part is 9 centimeter. Find the amount of the water in liters it can hold. क्या मतलब हुआ इसका, एक कोई स्फेरिकल ग्लास है सिलेंड्रिकल नेट का जिस, जिसकी लंबाई कितनी है 8 सेंटीमीटर, मतलब हाइट मान लो, और 1 सेंटीमीटर रेडियस मान लो, ठीक है। और जो radius of the spherical part है, मतलब जो नीचे स्फेरिकल पार्ट है उसकी रेडियस कितनी है, 9 सेंटीमीटर। तो हमें फाइंड करना कि वो कितने अमाउंट ऑफ लीटर अपने अंदर स्टोर कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, जैसे हम डायग्राम बना लेंगे, ये सिलेंड्रिकल शेप हो गया, ये स्फेरिकल हो गया, इसकी रेडियस क्या है 1 सेंटीमीटर, इसकी रेडियस क्या है 9 सेंटीमीटर। तो हमने पहले क्या निकाला, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर पार्ट निकाला और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर पार्ट निकाला, दोनों को ऐड कर देंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर की फॉर्मूला क्या होता है, pi into one into eight, तो ये क्या आ गया एट पाई सेंटीमीटर क्यूब। क्यों आ गया, क्योंकि एट इसकी क्या है हाइट है, वन रेडियस है, pi into R into H रखेंगे, आ गया हमारी वॉल्यूम की, सॉरी वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आ गया यहाँ पे। अब सिंपली क्या किया हमने, वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल रखा, यहाँ पे क्या है four upon three pi into radius nine रख दिया, मतलब आर क्यूब रख दी, यहाँ पे क्या आ गया nine seventy two pi centimetre cube आ गया। अब हमें क्या करना है, टोटल वॉल्यूम ऑफ ग्लास निकालना, तो दोनों को ऐड कर दो, सिंपली दोनों को ऐड कर दिया, पाई की वैल्यू रख दी ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब में आ गया, ठीक है। क्या आ गया थ्री थाउजेंड एट्टी। अब सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, सीधे हमने क्या किया वन थाउजेंड से डिवाइड कर दिया, तो क्या आ गया ये हमारा थ्री पॉइंट जीरो एट लीटर, ठीक है। तो ये थी हमारी इसकी वैल्यू अमाउंट ऑफ वाटर की। फिर आता from a solid cylinder whose height is two point four centimetre, मतलब एक कोई सॉलिड सिलेंडर है जिसकी हाइट कितनी टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर है और डायामीटर कितना है इसका वन पॉइंट फोर, ठीक है ना। डायामीटर क्या होता है टू आर, मतलब रेडियस का डबल, ठीक है। A conical cavity of the same height and same diameter is hollowed out, find the total surface area of the remaining solid.
मतलब क्या है, इसमें जो काट के निकाल लिया गया है पार्ट इसका कॉनिकल कैविटी का जो गिवन था, उसमें हमें क्या बताना है, इसका टोटल सरफेस एरिया बताना जो बचा हुआ हमारा सॉलिड है, ठीक है। तो हमने क्या किया इसमें टोटल इसकी जो लेंथ दी है वो कितनी 2.5 सेंटीमीटर यहाँ पे गिवन है, सॉरी 2.4 सेंटीमीटर गिवन है, यहाँ पे 5 ले लिया है, ये 2.4 गिवन है ना, चलो कोई ना, तो आप 2.4 कंसीडर कर लेना। और यहाँ पे जब बस क्या किया, surface area of remaining solid का फॉर्मूला हमने बनाया, उसमें 2 पाई इंटू 0.7 क्या गिवन है हमारे यहाँ पे, ये जो डायामीटर गिवन था इसका हाफ किया हमने, क्या निकाला रेडियस, रेडियस यहाँ पे रख दिया 2 पाई आर करके, ठीक है, 2 पाई आर रखा और ये 2.4 क्या है, ये 2.4 हमारी हाइट दी हुई है, ठीक है, 2 पाई आर एच रखा हमने, 2 पाई आर और एच रखा प्लस पाई आर स्क्वायर रखा और प्लस पाई आर एच रख दिया, ठीक है। ये एच क्या हमारी हाइट है यहाँ पे, ठीक है, 2.4 सेंटीमीटर को आप टू पॉइंट, सॉरी, 2.5 को यहाँ पे 4 कर लेना, यहाँ पे ये मिस्टेक है, ठीक है। यहाँ पे सबकी वैल्यू रखी हमने और इसको जैसे ही सॉल्व किया तो ये आ गया, और पाई की वैल्यू यहाँ पे 22/7 रख दोगे तो यहाँ पे ये 17.6 सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। अगर नहीं रखते हो पाई में रहना है तो 5.6 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है हमारा, the tangent L is parallel to the tangent M. एक ये एल टेंजेंट है, ये एम है, ये दोनों पैरेलल है। At drawn point at A and B respectively to a circle centred at O. मतलब ये ऐसे ड्रॉ की गई हैं कि ये एक ये जो सर्किल बन रहा है ये ओ ए और ओ बी क्या है, ये परपेंडिकुलर भी हैं, ठीक है। Centre O P Q is tangent to the circle at R. ये एक जो पी क्यू है, ये पी और ये क्यू क्या है, ये एक टेंजेंट है सर्किल आर पे। Prove that the angle P O Q 90 degree. हमें बस ये प्रूव करना कि ये जो एंगल आर, हमें पता तो है कि ये जो अगर सर्किल पे है टेंजेंट और ये जो लाइन, तो हम क्या करना है कि एंगल 90 डिग्री है। अगर 90 डिग्री कैसे प्रूव करना, अगर हम ओ आर को परपेंडिकुलर प्रूव कर दें तो हम यहाँ का एंगल क्या बता सकते हैं, पी आर क्यू हमें या तो पी ओ क्यू, ये पी ओ क्यू ये क्या है हमारी 90 डिग्री है, तो कैसे बता देंगे अगर हमारी ये दोनों नाइन्टी नाइन्टी है मतलब परपेंडिकुलर आ जाएंगे तो ये हम बता देंगे, ठीक है। सो कैसे करना ये देखते हैं हम। यहाँ पे हमने क्या किया, ट्राइंगल ओ बी पी बनाया हमने, ट्राइंगल ओ पी पी ये राइट एंगल ट्राइंगल है ओ बी पी, और similarly O R P, O R P O R P, ये हो गया ना, ये राइट एंगल ट्राइंगल और ये राइट एंगल ट्राइंगल दोनों हो गए वन और टू। तो क्या किया, एंगल वन और टू क्या कर दिया हमने, इक्वल कर दिया इसको, ठीक है। फिर क्या किया हमने, triangle O A Q, triangle O A Q और O R Q, O R Q क्या हो गया, ये भी दोनों राइट एंगल ट्राइंगल आ रहे हैं ना, तो सिमिलरिटी प्रॉपर्टी से हमने क्या कर दिया, ये भी एंगल थ्री और एंगल फोर क्या कर दिया हमने, दोनों इक्वल कर दिए। सो यहाँ से क्या पता चल रहा है, ये जो ट्राइंगल ए क्यू पी आया, A Q P and triangle B P Q है, ये जो ये वाला जो एंगल है वो क्या है, कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स है और एल एंड एम पैरेलल है दोनों, ये एल और एम तो ऑलरेडी पैरेलल गिवन थी और ये जो दोनों कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो हमने क्या कर दिया, इसको टोटल 180 के कर दिया ना। जब टोटल 180 के कर दिया, यहाँ पे अब दोनों को जब ऐड कर दोगे तो वैल्यू आ जाएगी, क्यों, दोनों के दोनों तो इक्वल है ना, वन इक्वल्स टू टू और थ्री इक्वल्स टू फोर, यहाँ पे ऑलरेडी हम दिखा चुके हैं। तो यहाँ से क्या रख दिया हमने, two angle two plus two angle three रख दिया, टू कॉमन निकाल के यहाँ पे 90 आ गया, तो एंगल टू प्लस थ्री क्या है हमारा, ये एंगल टू ये एंगल प्लस थ्री क्या हो गया, 90 हो गया। सो यही तो हमें प्रूव करना था कि ये ट्राइंगल पी ओ क्यू क्या है हमारा, 90 डिग्री है। So using angle sum property हमने क्या प्रूव कर दिया, ये दोनों 90 होंगे। क्यों, क्योंकि ये और ये ऑलरेडी 90 है, तो बचा कौन सा, ये वाला एंगल, तो क्योंकि ट्राइंगल का सम 180 होता तो ये भी 180 हो गया। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। यहाँ पे क्या कह रहा है, do you know old clothes which are thrown as waste not only fill the landfill site but also produce very harmful greenhouse gas. So it is very important that we use reuse old cloth in whatever way we can. The picture given below on the right shows a foot mat rug made out of old t-shirt yarn. Observing the picture, you will notice that the number of stitches in the circular rows are making pattern 6, 12, 18, 24. ठीक है। Based on the above information, answer the following question. Check whether the given patterns form an AP. If yes, find the common difference and the next term of AP. देखो ये क्या रहा है कि ये जो हमारा गिवन टर्म्स है, क्या ये एपी बना रहे हैं? एपी कैसे हम पता चलेगा, अगर इनका बीच का कॉमन डिफरेंस सेम होगा तो ऑब्वियस बना रहा है, मतलब सिक्स फिर ट्वेल्व फिर एटीन फिर ट्वेंटी फोर, मतलब सब में क्या अच्छा अच्छा का डिफरेंस है। ऑब्वियस एपी बना रहे हैं। तो क्या पूछा हमने, अगर बना रहे हैं तो फाइंड द कॉमन डिफरेंस कैसे फाइंड करोगे, ट्वेल्व माइनस सिक्स कर दो, मतलब A two minus A one कर दो, आंसर आ जाएगा सिक्स आ गया, A two minus A one, A three minus A two, A four minus. अब क्या कह रहा है, फाइंड द नेक्स्ट टर्म कह रहा है फाइंड करने को। सो हमें हमारे पास डी है, हमारे पास पहला टर्म है, तो हमें अगर ए फोर फाइंड करना है तो क्या करेंगे हम, A sorry A five find करना है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, A four plus D, A four का फॉर्मूला तुम्हें ऑलरेडी पता है, ये हमने ए फोर के यहाँ रखा है, ए फोर ट्वेंटी फोर और प्लस सिक्स कर दिया, थर्टी आ गया, ये आ गया तुम्हारा ए फाइव टर्म, ठीक है, क्योंकि फोर ऑलरेडी गिवन है। फिर क्या कह रहा है, write the nth term of AP, hence find the number of stages in tenth circular row. मतलब दसवीं रो में कितने होने चाहिए, दसवीं रो मतलब ए एन टेन है, मतलब एन की वैल्यू जो क्या है वहाँ यहाँ पे टेन आ रही है, टेन रख रहे हैं, तो हम कैसे निकालेंगे, ए हमारा पहला term A plus N minus one into D कर दिया, एन हमें बताना है ना यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू रखी एन माइनस वन सिक्स कर दिया, तो यहाँ से क्या बन गया हमारा सिक्स एन, और माइनस जो सिक्स किया ये तो खत्म हो गया, सिक्स एन आ गया, क्योंकि सिक्स माइनस इंटू जब करोगे तो ये सिक्स प्लस का और माइनस कैंसिल आउट हो गया, तो A N equal to six N आ गया। और यहाँ पे हमने क्या रख दिया, एन की वैल्यू टेन गिवन है, क्योंकि हमें यहीं से तो इसने बताया टेंथ सर्कुलर रो में बताना है, तो एन की वैल्यू टेन रखी तो क्या आ गया, सिक्सटी आ गया, ठीक है। सो ये हमने इसका आंसर बता दिया। अब चलते हैं फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कह रहा है the following TV tower was built in 1988 and is located in Pitampura Delhi. It has an observation deck, observe the picture below. ये हमारी कोई पिक्चर गिवन है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है और ये पॉइंट ए, ठीक है ना, ये है पॉइंट ए, ये गिवन है पॉइंट ए, ठीक है। अब हमें क्या बताना है, the TV tower stand vertically on the ground from point A on the ground, the angle of elevation of top of the tower point B is 60 degree, ठीक है। There is a point C on the tower which is 70 meter approx above the ground. मतलब जो पॉइंट सी है सबसे ऊपर वाला, उसकी हाइट कितनी दे दी है, 78 मीटर, ठीक है। The angle of elevation of the point C from A is found to be 30 degree. यहाँ से ऊपर जब देख रहे हैं हम तो एंगल क्या बन रहा है, 30 डिग्री। हमें क्या बनाना, draw well label diagram based on the information. सिर्फ हमें डायग्राम बना देना पहले तो। ये हमारे जो पॉइंट है बी है, ये ये ए है और ये सी और ये हमने डी अपने से जंप कर लिया, ठीक है। सो हम क्या बताना यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन क्या दे रहा सी पॉइंट के लिए 30 डिग्री, तो ये 30 डिग्री हमने दे दिया। इसकी हाइट क्या दी है, सेवेंटी, 78 मीटर दी है, ये निकाल लिए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ डायग्राम इतना बना देना, ये नीचे का पार्ट इतना तुम्हें बना देना, वेल लेवल करेक्ट फिगर, ठीक है, 78 मीटर। यहाँ पे ये चाहो तो 60 डिग्री बनाओ, अगर नहीं नीड है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे बनाने की इसकी कोई नीड नहीं है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, find the height of the tower and the distance of the tower from point A. Height, पूरी हाइट फाइंड करनी है और डिस्टेंस फाइंड करनी है, तो क्या लगाएँगे यहाँ पे हम, वही P B P upon H H B, ठीक है, फॉर्मूला लगाएँगे किस किसका, टेन थीटा, क्योंकि हमने हाइट दी है, बेस ये एक्स फाइंड करना था हमें, तो हमने टेन थर्टी लगाया, यहाँ पे क्या किया सेवेंटी एट अपॉन एक्स और टेन थर्टी की वैल्यू क्या वन अपॉन रूट थ्री, तो यहाँ से हमने एक्स की वैल्यू क्या निकाली seventy eight root three, distance of the tower from point ए, ठीक है, डिस्टेंस निकाल ली। यहाँ से हमने क्या किया, ये किसके इक्वल रख दिया, टेन सिक्सटी के। क्यों, टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है हमारी, रूट थ्री, और रूट थ्री में क्या आ गया, B D upon X. B D क्या है, ये total height of the tower और अपॉन एक्स, ये इसका बेस हो गया, ठीक है। यहाँ से भी एक्स की मतलब बी डी क्या निकाली, रूट थ्री एक्स। अब हमने क्या किया, दोनों को बी डी भी हमारी क्या हो गई, ये हाइट ऑफ द टावर हो गई। अब यहाँ से हमें सिर्फ सिंपली क्या फाइंड करना है, बी डी की value, height of the tower, ये बी डी की वैल्यू क्या निकाली, टू थ्री फोर मीटर। तो ये क्या हो गई, total height of the tower हो गया, ठीक है ना। क्यों, क्योंकि थ्री इंटू सेवेंटी एट तो ये हमारी ऑलरेडी गिवन थी, ये यहाँ पे ऑलरेडी गिवन थी ना हमारी, इसलिए हमने क्या कर दिया, इसको यहाँ पे बस इसकी सिंपली वैल्यू रख दी थ्री इंटू सेवेंटी एट और ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। सो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर जरूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि मैं इसके पूरे सॉल्यूशंस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कर देना। So thank you for watching this video and have a good day.